Hello friends, welcome back to my channel. अगर आपने इस सीरीज़ के पिछले एपिसोड नहीं देखे हैं तो पहले देख लीजिए ताकि स्टोरी आपको अच्छे से समझ में आ जाए। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिए। Let's start. एपिसोड की शुरुआत में हमें दिखाते हैं कि जंगशान जो है अपने भाई के लिए बहुत ज़्यादा परेशान होती है और उसके करीब जाती है उसे और पूछती क्या हुआ? तो शाहू बताता है कि ये अपनी फ़ीस के पैसे लेकर आ रहा था। ये तुम्हारे लिए गिफ्ट खरीदना चाहता था तुम्हारे जन्मदिन के लिए। इसीलिए ये अपने फ़ीस के पैसे लेकर जब आ रहा था तो कुछ गुंडों ने इस पर हमला कर दिया और उन्होंने काफ़ी ज़ख्मी कर दिया। इसके पूरे पैसे भी उड़ा दिए, आधे वो लेकर भाग वो पैसे देना नहीं चाहता था, इसीलिए वो उसने उन लोगों से लड़ाई कर ली क्योंकि वो तुम्हारे जन्मदिन के लिए पैसे जोड़ रहा था।
गए।
ये सुनकर जंगशान जो है वो बहुत ही ज़्यादा रोने लग जाती है और उसकी तरफ़ हाथ और बढ़ाकर देखना चाहती है कि उसके भाई को कितनी चोट लगी है। तभी वो उसका हाथ पकड़ लेता है और उसके हाथ में कुछ पैसे देकर बोलता है कि मेरे पास बस अब इतना ही है तो तुम अपने लिए कुछ अच्छा सा गिफ्ट खरीद लेना और मेरी फ़िक्र मत करो, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। लेकिन जंगशान तो है जो रोना बंद ही नहीं करती है और रोए जाती है। काफ़ी देर हो जाने के बाद वहाँ पर नियान आ जाती है और उसे कहती है कि तुम थोड़ा आराम कर लो, मैं यहाँ पर हूँ और वो उसे भेज देती है। बाहर जाने पर उसे टेन्यू मिलता है। वो उसे अपने साथ गाड़ी में बिठा लेता है और उसे पूछता है, क्या मैं कुछ मदद कर सकता हूँ तुम्हारी? तुम ठीक तो हो ना? तो वो बोलती है कि हाँ मैं ठीक हूँ। वो बोलती है कि मुझे लगा था मेरे भाई को मेरी ज़रा भी फ़िक्र नहीं है, लेकिन वो तो मेरे लिए ही इतनी मेहनत कर रहा था और मैं बेवकूफ़ ये समझ ही नहीं पाई। ये बोलकर वो उदास हो जाती है। तो वो बोलता है कि तुम्हारा भाई कभी नहीं चाहेगा कि तुम उसके लिए ऐसा कुछ सोचो और उसके लिए उदास हो। अगर तुम ऐसा कुछ सोचोगी तो वो ज़रूर तुमसे नाराज़ हो जाएगा। और ये बोलकर वो उसे बर्थडे विश करता है और पूछता है कि विश मांगो ना, एक विश क्यों नहीं मांग लेती हो? तो वो बोलती है कि बचपन में मैं और मेरा भाई जब मेरा जन्मदिन हुआ करता था तो हम दोनों ब्रिज पर बैठा करते थे और बहुत सारे सितारे देखा करते थे। पूरी रात सितारों को देखते थे, लेकिन शहर में तो इतनी रोशनी है कि सितारे नज़र ही नहीं आते हैं, इसलिए तो मैं देख ही नहीं पाती हूँ। ये सब कुछ वो टेन्यू को बताती है। टेन्यू ये बात को बोलता है टेन्यू उसकी सारी बातें सुनता है और उसे मुस्कुराने के लिए बोलता है। वो कहता है कि अगर तुम खुश रहोगी तो तुम्हारा भाई भी खुश रहेगा। सीन यहीं पे कट हो जाता है। अगले सीन में हमें दिखाते हैं कि नियान जो है हर टाइम उसके भाई का ध्यान रख रही होती है। ये देखकर जंगशान को अच्छा नहीं लगता। जब भी वो अपने भाई के साथ होती है, नियान वहाँ आ जाती है और उसे जाने जाना पड़ता है। जंगशान जो है अपने भाई के लिए एक टोपी खरीद के ले आती है। वो बोलता है कि ये क्या किया तुमने, मैंने तो तुम्हारे गिफ्ट के लिए पैसे दिए थे, तुमने मेरे लिए क्यों लेकर आया? तो वो बोलती है कि तुम, आप इतनी मेहनत करते हो ना भाई, इसलिए मैं लेकर आई हूँ। ये आप पहनोगे तो आप बहुत ही हैंडसम लगोगे। तो शाबू बोलता है कि मेरा गिफ्ट कहाँ पर है? तो वो बोलती है तुम्हारा जन्मदिन थोड़ा ही है। तभी वहाँ फिर से नियान आ जाती है और जंगशान वहाँ से चली जाती है। अब शाओबो और जंगशान जा रहे होते हैं बाहर, तभी वहाँ पर आ जाता है टेन्यू। टेन्यू जो है जंगशान को अपने साथ चलने के लिए बोलता है बहुत जल्दी जल्दी में, और वो उसे लेकर निकल जाता है। वो दोनों रास्ते में जा रहे होते हैं तो वो पूछती है कि हम कहाँ जा रहे हैं। वो बोलता है कि तुम्हारा मूड फ्रेश करने के लिए, अब तुम्हें अच्छा लग रहा है ना? तो वो कहती है गाड़ी रोको, मुझे कहीं नहीं जाना है। वो उसका मोबाइल फ़ोन उठा लेती है और बोलती है कि अगर तुमने नहीं बताया कि हम कहाँ जा रहे हैं तो मैं ये फ़ोन गिरा दूँगी, और तुमने गाड़ी नहीं रोकी तो देख लेना मैं सच में फ़ोन गिरा दूँगी। तो वो बोलता है ठीक है गिरा दो। तो वो खुद ही बोलता है कि मैं तीन तक गिनूँगा, तब तुम फ़ोन गिरा देना, ठीक है। और वो फ़ोन गिनती गिनना शुरू कर देता है। टेन्यू बोलता है वन टू और तीन बोलते ही जंगशान जो है उस फ़ोन को फेंक देती है। ये देखकर टेन्यू कहता है अरे तुमने तो सच में फेंक दिया। तो वो बोलती है कि हाँ तुम्ही ने तो कहा था। तो बोलते हैं अरे मैं तो मजाक कर रहा था, तुमने तो सच में सीरियसली फ़ोन फेंक दिया। कुछ दूर जाने के बाद उसकी गाड़ी अपने आप ही रुक जाती है। तो वो बोलती है कि अब क्यों रोका, तुमने तो मना किया था ना कि नहीं रोकोगे। तो वो कहता है कि मैंने नहीं रोका, गाड़ी खुद ही रुक गई है। तो वो दोनों नीचे उतरते हैं, देखते हैं तो गाड़ी ख़राब हो चुकी होती है। तो वो बोलती है कि फ़ोन लगाओ और जल्दी से मैकेनिक को बुलाओ। तो वो बोलता है कि अभी कुछ देर पहले मैडम साहिबा ने फ़ोन तो फेंक दिया। ये सुनकर वो बोलती हाँ ठीक है मैं अभी जाती हूँ ढूंढने के लिए। वो थोड़ी जाती है ढूंढने के लिए फ़ोन, लेकिन उसे नहीं मिलता है। अब दोनों चुपचाप बैठ जाते हैं। काफ़ी देर हो जाती है, कुछ समझ में नहीं आ रहा होता है कि आखिर क्या करे, क्योंकि ना फ़ोन होता है ना कुछ। और टेन्यू जो है उसे ऐसी जगह ले आया होता है जहाँ कोई गाड़ी भी नहीं आती है। वो उसका गला दबाने लग जाती है और बोलती है कि बेवकूफ़ कहीं कि मुझे कहाँ लेकर आ गए हो तुम, मुझे कुछ नहीं समझ में आ रहा, मुझे घर जाना है, अब कुछ भी करो मुझे घर जाना है। वो ज़िद करने लग जाती है। तो वो बोलता है कि तुम्हारे साथ मैं भी तो फंस गया हूँ, फ़ोन फेंकने की जल्दी किसको थी, तुमको ना। तो दोनों इसी तरह गाड़ी में ही बैठे होते हैं। तब
लंगचान जो होता है कॉलेज में नियान के साथ में होता है, वो उसको अपने उसकी बहन के खिलाफ में भड़काती है कि वो कितने लोगों के साथ घूमती है, तुम्हें उस पर बहुत भरोसा है ना। वो कहता है वो अब बड़ी हो गई है, अपना ख्याल रख सकती है, मैं उस पर बहुत ज़्यादा भरोसा करता हूँ, इसलिए तुम फिक्र मत करो। ये सुनकर वो बहुत ज़्यादा गुस्से में हो जाती है। यहाँ रात का वक्त होता है।
आसमान पर देखकर जंगशान बोलती है यहाँ तो कितने सितारे हैं, मैंने नहीं सोचा था कभी शहर में मुझे इस तरह का नज़ारा देखने को मिलेगा। तो वो बोलता है कि तुम्हारी विश थी तो पूरी हो गई। तो वो बोलती है कि तुम मुझे ये दिखाने के लिए लाए थे। वो कहता हाँ बिल्कुल, तुम्हारा मूड अच्छा करना चाहता था। ये सुनकर वो खुश हो जाती है। जंगशान जो है उसे नींद आने लग जाती है। तो टेन्यू देखता है कि रात बहुत ठंडी है और वो सर्दी आने लगी थी, तो वो अपना जैकेट उतार के उसको ओढ़ा देता है। लेकिन जैसे जैसे रात बीती है और सर्दी तेज़ हो जाती है तो उसे भी सर्दी लगती है। वो सोचता है कि मैं भी थोड़ा ओढ़ लूँ, लेकिन वो तो उसे बिल्कुल भी ओढ़ने नहीं देती है, खुद ही सारा खींच लेती है। टेन्यू बहुत कोशिश करता है। जंगशान जो है उसके कंधे पर सर रखकर सो जाती है। वो
ओढ़ने के लिए उसे दो तीन बार लेता है, लेकिन वो तो देती ही नहीं है। इसी तरह वो दोनों गाड़ी में ही सो जाते हैं। दूसरी तरफ़ नियान जो होती है वो अपनी बहन के क्लब में जाकर और टेन्यू और जंगशान की तस्वीर का क्लिक लेकर आ जाती है और लाकर जंगशान को दिखाती और बोलती है कि देखो, मैं झूठ नहीं बोल रही थी, इन दोनों का ही अफेयर चल रहा है, वो उसी के साथ घूमती रहती है, तुम्हें कुछ करना नहीं। मगर वो उसकी बात पे बिल्कुल यकीन नहीं करता है और वहाँ से चला जाता है। ये देखकर वो और गुस्सा हो जाती है। अब लंगशान जो होता है वो सीधे पहुँच जाता है, जंगशान के हॉस्टल के बाहर पहुँच जाता है और वहाँ पर जाकर उसे बुलाता है, लेकिन वो नहीं आती है, उसकी सहेली आती है। वो उसको पूछता है कि वो कहाँ पर है, तो वो बोलती है कि वो बहुत ज़्यादा बिजी है इसीलिए नहीं आ पा रही है, मुझे नहीं पता इस वक्त वो कहाँ पर है, मगर पक्का वो कहीं लाइब्रेरी में ही होगी। ये बात सुनकर लंगशान को यकीन तो नहीं होता है, लेकिन फिर भी वो वहाँ से चला जाता है। अगले दिन सुबह जब टेन्यू जंगशान को छोड़ने के लिए आता है तो वो उस पर बहुत चिल्ला रही होती है और कहती है कि अंकल तुम्हारी वजह से मेरा पूरा दिन ख़राब हो गया। तो वो बोलता है कि तुमने भी तो मुझे रात में ओढ़ने के लिए कुछ नहीं दिया, मेरा जैकेट भी तो तुम ही ओढ़ कर बैठी थी। वो बोलता है कि तुम्हें इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी, समझी? तो वो बोलती है कि हाँ चुका दूंगी। ये कहकर वो उसे अंकल बोल के चिढ़ा चिढ़ा के वहाँ से जा रही होती है, लेकिन ठीक उसके सामने उसका भाई खड़ा होता है। लंगशान बोलता है कि आंखों से नहीं देखता तो कभी यकीन नहीं करता, मुझे किसी ने कहा था लेकिन मुझे उसकी बात पर भरोसा बिल्कुल भी नहीं था। वो उससे नाराज़ हो जाता है, वो बेचारी उसे मनाने की बहुत कोशिश करती है लेकिन वो वहाँ से चला जाता है। शाहबू और जंगशान जो है उसको ढूंढ रहे हो। क्लब में उन्हें मिल जाती है नियान। नियान अपनी बहन से झगड़ा कर रही होती है लेकिन वो भी उनके साथ चली जाती है और ये लोग सब लोग ढूंढते हुए पहुंच जाते हैं एक जगह पर जहां पर लंगशान बैठा हुआ होता है और वो उसे मनाने की फिर से कोशिश करती है। जंगशान बोलती है कि भाई मान जाओ, मैंने ऐसे कुछ भी गलत नहीं किया है, कोई भी नहीं बात है। तो वो बोलता है कि नहीं, मैं अभी भी तुमसे नाराज़ हूँ। और वो बोलती है ठीक है, अगर आपको मुझ पर भरोसा ही नहीं है तो मैं ही चली जाती हूँ। और वो जाने लगती है। नियान उसे रोकती है और धमकी देती है, उसके दिल में सिर्फ मैं ही रहूँगी, मेरे सिवा कोई और नहीं रह सकता है। तो वो समझ जाती है कि इसी ने सब कुछ किया है और वो बता भी देती है इसको। शाओबू बोलता है कि लंगशान तुम इस तरह से क्यों कर रहे हो, ये तुम्हारी, मैंने तुम्हें इस तरह कभी नहीं देखा है, बचपन से आज तक तुमने उसकी हिफाजत की है, लेकिन अब वो बड़ी हो गई है तो उसे अपनी ज़िंदगी थोड़ी तो खुल के जीनी चाहिए ना, तो तुम इतने परेशान क्यों हो, तुम तो ऐसे कर रहे हो जैसे तुम लोगों को खा ही जाओगे। तो वो बोलता है कि नहीं मैं ऐसा कुछ नहीं कर रहा हूँ। तो वो बोलता है देखो तुम सगे भाई बहन नहीं हो, कहीं तुम्हारे दिल में उसके लिए कुछ है तो नहीं। तो वो बोलता है क्या बकवास कर रहे हो, मैं उसका बड़ा भाई हूँ, समझ गए, इसीलिए उसके साथ मैं बस उसकी फ़िक्र करता हूँ, यही बात है और कुछ नहीं है, समझ में आई। सीन यहीं पे कट हो जाता है। अगले सीन में हमें दिखा जंगशान जो है अपनी सहेली के पास बहुत रोती है और बोलती है कि मेरा भाई क्यों नहीं समझता, मुझसे ज़्यादा क्या वो लड़की सही हो गई है उसके लिए जो सिर्फ वो उसकी बातें सुनता रहता है। ये बोलकर वो बहुत ज़्यादा बेचारी रो रही होती है। सीन यहीं पे कट हो जाता है।
बस।